Mr. Jha and Mrs. Jha के किचन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक नई रेसिपी, Guddi Padva special दाल का पूरी। वैसे तो आपने दाल का पूरी बहुत बार बनाया होगा, जैसे कि हम मैदा में भी बना लेते हैं, गेहूँ के आटे से भी बना लेते हैं, लेकिन हम आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हैं चावल के आटे में दाल का पूरी। यह Guddi padva महाराष्ट्र का बहुत ही प्रसिद्ध त्यौहार है। आज से हिंदू नववर्ष का शुरुआत होता है, इसलिए हम लोग Guddi padva मनाते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं कि यह हमारा चावल के आटे में दाल का पूरी कैसे तैयार होता है। इसके लिए हमने पाव किलो से ज़्यादा, जैसे कि 300 ग्राम तक हमने दाल भिगो के रख दिया था, कम से कम 3 से 4 घंटे के लिए। और वह दाल जब हमारा भीग जाएगा तो उसे हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में तड़का सा दे देंगे, जैसे कि तेल, जीरा, राई, हरी मिर्च, करी पत्ता जिसे मीठा मी-, मीठा पत्ती भी कहा जाता है, और यह सब डाल के हम दाल को उसमें डाल देंगे। और डालने के बाद उसमें हल्का सा हल्दी, आधा चम्मच सा, जैसे आपका दाल हो, और गरम मसाला, धनिया, मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर हम कम सा डालेंगे क्योंकि इसमें हमने हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल किया है, और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और मिर्ची पाउडर जो है वह हम अभी नहीं डालेंगे, क्योंकि अभी डालेंगे तो उससे हमारे दाल का कलर जो है वह ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए हमने बाकी सब मसाला डाल दिया है और मिर्ची पाउडर हम थोड़े टाइम के बाद डालेंगे। और यह सब डाल के हम अच्छे से इसे हम भून लेंगे। जैसे कि आपको यह पूरी अर्जेंट में बनाना है तो आप क्या कीजिएगा, कुकर में 2 से 3 सीटी लगा दीजिए, तब भी यह दाल पक जाता है। और इसे हम ऐसे ही भून लेंगे और मिक्सर में हम पीस लेंगे, उससे भी यह दाल ऐसे ही तैयार हो जाता है जैसे कि हम भिगा के तैयार करेंगे। और इसका देखिए कितना अच्छा सा पाउडर ना एक दूसरे से चिपका है और, अ, बहुत ही अच्छा सा तैयार हुआ है। और उसे हम जब हमारा दाल हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो उसे हम मिक्सर में पीस लेंगे। और पीस के अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। यह हमारा चावल का आटा है, इसमें हमने स्वाद अनुसार नमक और अजवाइन को हाथ पे हल्का सा क्रैश कर लेंगे और डाल देंगे। और एक करछुली सा हमने इसमें घी डाला है, क्योंकि यह जो है हम चावल के आटे में हम पूरी तैयार कर रहे हैं, हम इसमें बिल्कुल भी गेहूँ का आटा नहीं डाल रहे हैं। जैसे कि अगर आप चाहें तो दो वाटी हमने चावल का आटा लिया है तो आप एक वाटी गेहूँ का आटा डाल सकते हैं, उससे भी हमारा पूरी का स्वाद बिल्कुल नहीं बिगड़ता है। लेकिन ज़्यादा सा अगर हम गेहूँ डाल देंगे और हल्का सा चावल का आटा डालेंगे तो उसमें स्वाद में अंतर आ जाता है, क्योंकि हम चावल के आटे से पूरी बना रहे हैं। और आप देखिए इसमें ना हमने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है और जो हमारा नॉर्मल नॉर्मल सा पानी रहता है हमने वही पानी लिया है और थोड़ा थोड़ा हम पानी करके इसमें डाल रहे हैं और इसका हम अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे, ना खूब नरम सा और ना सख्त सा, और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है यह डो तैयार करने में। अब हमारा डो भी तैयार हो चुका है। अब जो हमारा रोटी बेलने का रहता है, पत्थर रहता है किसी के पास, किसी के पास चकला रहता है, उस पर हम क्या करेंगे, एक लोई सी तोड़ लेंगे बड़ी सी और उसे लंबा सा करके, और जिस हिसाब से आपको पूरी बनाना है, अगर आपको कचौरी बनाना है तो आप छोटा सा तोड़िए, हम पूरी बना रहे हैं तो इसके लिए हमने बड़ी सी लोई ली है। अब लोई को हम क्या करेंगे, पेड़े के आकार में करके और बीच में से राउंड राउंड सा कर देंगे और उसके अंदर अच्छे से हम दाल भर लेंगे, जैसे कि दो चम्मच सा हमने दाल भरा है। और इसे हम धीमे हाथ से अभी दाब के रख लेंगे। ऐसे ही करके पहले हम जितना हमने लोई तोड़ा था सब लोई में हम दाल भर के रख लेंगे, जब तक हमारा ऑयल भी गर्म हो रहा है। अब हमने जितनी लोई तोड़ी थी वह सब में हमने दाल भर के रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, चावल के आटे में हम जो हमारा लोई तैयार था दाल भर के, उसे हम हल्का सा लपेट लेंगे और दोनों हाथ से आप देखिए कि इसे हम कैसे दाब रहे हैं और दाब के हम हल्के हाथ से बेलन इसके ऊपर चला रहे हैं। तो देखिए यह एक भी साइड से फटा नहीं है। सेम प्रोसेस से हम सारे पूरी को हम बेलेंगे हल्के हल्के हाथ से। यह चावल के आटे का पूरी जो है वह सबसे नहीं बन पाता है, लेकिन जैसे कि हमारी मम्मी है, दादी है, नानी है, उन लोगों के हाथ से यह बहुत ही अच्छा सा तैयार होता है। और जैसे कि अगर आप कम ऑयल खाते हैं तो इसे आप तवे पे भी अच्छे से सेक सकते हैं धीमी आंच पे, और अगर आप चाहें तो इसे तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। और यकीन मानिए एक भी पूरी जो है हमारा वह बिल्कुल नहीं फूटेगा कि जैसे कि फूट जाता है तो दाल फैल जाता है, यह सब बिल्कुल नहीं होगा। जैसे हम पूरी तेल में डालेंगे वैसे ही हमारा पूरी तेल से बाहर आएगा।
और आप देख सकते हैं कि हमने ज़्यादा एक के ऊपर भी नहीं रखा है, दो से तीन पूरी हमने रखा है। ज़्यादा चिपका के रखेंगे तो वो क्या होगा, मतलब एक दूसरे से पूरी चिपक जाएगा, फिर हमारा पूरी फट जाएगा। अब हमने आपसे बोला था कि हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। देखिए इसमें हमने पूरी डाला है और यह पूरी जो है जैसे ही हमने डाला है और वैसे ही वह तेल में से बाहर आ गया है। और तेल में जाते ही देखिए यह पूरी कितना अच्छे से, जैसे कि हम सादा पूरी तैयार करते हैं वैसे ही यह हर पूरी जो है एक एक पूरी फूलता है। यह वीडियो आप शुरू से अंत तक जब देखेंगे, जब आपको पता चलेगा कि यह पूरी कैसे तैयार हुआ है और कितने अच्छे से तैयार हुआ है। अब हमने दूसरा पूरी भी उसके अंदर देखिए डाल दिया है, फिर भी यह पूरी जो है नहीं फटेगा, वह पूरी भी फूल के बाहर आएगा। अगर आप हमारा पूरा वीडियो देखते हैं जब आपको पता चलेगा आपको हमारा यह दाल का पूरी चावल के आटे में कैसा लगा, आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। अब हमारा दाल वाला पूरी सर्व करने के लिए तैयार है। यह चावल के आटे से जो हमने पूरी तैयार किया है, यह दही के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर घर में ट्राई करें और दही के साथ खाएं तो यह पूरी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट सा तैयार हुआ। एक पूरी हम देखिए आपको तोड़ के बता रहे हैं बीचों बीच, उससे आपको पता चलेगा कि दाल कितने अच्छे से भरा है हमारे पूरी में। यह देखने से आपको समझ में आ जाएगा। और उसे हमने बीचों बीच नहीं फाड़ा है, ऐसे ही तोड़ दिया है, उससे समझ में आता है। जैसे कि हम बीचों बीच फाड़ेंगे तो उससे ऐसे लगता है कि बीचों बीच ही दाल भरा है, तो वैसे नहीं है हमारा पूरी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें और अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।